तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज कंप्यूटर के महत्वपूर्ण प्रश्नों में प्रश्न नंबर एक, कंप्यूटर ke janak पिता कौन हैं? तो इसका ऑप्शन है जैकार्ड लूम, बी है चार्ल्स बेबेज, सी है विंट सेरफ और डी है रॉबर्ट। तो दोस्तों जल्दी से आंसर दीजिए, पाँच सेकंड का टाइम है आपके पास। आपका आंसर है चार्ल्स बेबेज। तो दोस्तों कंप्यूटर ke janak या पिता चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। ये हैं कंप्यूटर ke janak चार्ल्स बेबेज। प्रश्न नंबर दो देखते हैं, कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो दोस्तों आपको बताना है, तो आपके ऑप्शन है मॉनिटर, ऑप्शन बी है कीबोर्ड, ऑप्शन सी है प्रिंटर और ऑप्शन डी है सीपीयू। तो जल्दी से आपको आंसर देना है, आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है और आपका सही आंसर है सीपीयू। तो दोस्तों कंप्यूटर का मस्तिष्क सीपीयू को कहा जाता है, ये आपका सीपीयू है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न नंबर तीन, कंप्यूटर की मेमोरी किसे कहा जाता है? तो आपके सामने ऑप्शन है ए मदरबोर्ड को, प्रोसेसर को, हार्ड डिस्क को या फिर डीवीडी राइटर को। तो आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है और आंसर जल्दी से दीजिए और आपका सही आंसर है हार्ड डिस्क। तो दोस्तों कंप्यूटर की मेमोरी हार्ड डिस्क को कहा जाता है, ये आपकी हार्ड डिस्क है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और प्रश्न नंबर चार है हमारा, कंप्यूटर का आउटपुट डिवाइस है। दोस्तों इसका ऑप्शन है प्रिंटर, लाइट पेन, माउस और कीबोर्ड। तो दोस्तों इनमें से आपको आंसर देना है, पाँच सेकंड का टाइम है आपके पास, जल्दी से आंसर दीजिए और आपका सही आंसर है प्रिंटर। तो दोस्तों कंप्यूटर का जो आउटपुट डिवाइस है वो है प्रिंटर। इन चार में से प्रिंटर है, ये आपका प्रिंटर की फोटो है। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच, डिफरेंस इंजन का निर्माण किसने किस सन में हुआ था? दोस्तों जो डिफरेंस इंजन बनाया गया था वो किस सन में बनाया गया था? ऑप्शन है 1811 में, 1822 में, 1833 में और 1844 में। तो आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है और आपको आंसर देना है, तो आंसर दीजिए और आपका सही आंसर है 1822। तो दोस्तों डिफरेंस इंजन का निर्माण सन 1822 में चार्ल्स बेबेज ने किया था। ये है डिफरेंस इंजन की फोटो। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, स्कैनर क्या है? दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, option A output device, option B input device, option C A और बी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको आंसर देना है, आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है और सही आंसर है आपका इनपुट डिवाइस। तो दोस्तों जो स्कैनर है ये कंप्यूटर का इनपुट डिवाइस है। ये है इस स्कैनर की फोटो। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो दोस्तों प्रश्न नंबर सात देखते हैं, एनालिटिक इंजन किसने बनाया था? दोस्तों जो एनालिटिक इंजन है उस किसने बनाया? तो देखते हैं ऑप्शन नंबर ए है जैकार्ड लूम, बी है चार्ल्स बेबेज, सी है विंट सेरफ और चार है रॉबर्ट। तो इसमें से आपको सही आंसर देना है। आपका जो सही आंसर है वो है चार्ल्स बेबेज। तो दोस्तों चार्ल्स बेबेज ने एनालिटिक इंजन और डिफरेंस इंजन दोनों बनाए थे। तो ये हैं चार्ल्स बेबेज जी। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका यूज या उपयोग किया गया था? तो आपको बताना है, ए ऑप्शन है इसका आईसी का, बी है ट्रांजिस्टर का, सी है वैक्यूम ट्यूब का और डी ऑप्शन है प्रोसेसर। तो जल्दी से बताना है, पाँच सेकंड का टाइम है आपके पास और इसका सही आंसर है वैक्यूम ट्यूब सी। तो दोस्तों प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किया गया था। ये आपका वैक्यूम ट्यूब है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, ट्रांजिस्टर का उपयोग किस पीढ़ी में किया गया था? बताना है प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में, द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में या तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर में, या डी ऑप्शन है चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर में। तो आपको बताना है, आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है और आप पाँच सेकंड के अंदर आंसर दीजिए। आपका सही आंसर है द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में। तो दोस्तों ट्रांजिस्टर का यूज़ द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में किया गया था, ये है उसकी फोटो। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन, कंप्यूटर का इनपुट डिवाइस है। दोस्तों बताना है आपको इनपुट डिवाइस कौन सा है। तो नंबर एक प्रिंटर, नंबर दो या number B monitor, number C speaker और नंबर डी कीबोर्ड। दोस्तों चारों में से आपको इनपुट डिवाइस बताना है और आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है। इसका सही आंसर है कीबोर्ड। दोस्तों जो कीबोर्ड है वो कंप्यूटर का इनपुट डिवाइस है।
तो 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं और अब आपको देखना है कि 10 में से आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। यदि आपके क्वेश्चन ज़्यादा सही नहीं हैं तो इस वीडियो को पाँच बार देखें, आपको सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे। दोस्तों ये हमारी जो सीरीज़ है एक हज़ार क्वेश्चन की सीरीज़ चल रही है, जिसमें से आपको एक हज़ार क्वेश्चन बहुत ही आसान भाषा में और सरल तरीके से याद करवाएंगे। बस आपको वीडियो पाँच से छः बार लगातार देखना है। तो दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए ओके बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।